Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर चौंतीस, जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है। यह ली गई है विज्ञान विषय से। और इसमें आज हम जिस पाठ को समझ रहे हैं वह है जंतुओं में जनन, यानी प्रजनन, यानी जब सजीव, जितने भी सजीव जीव हैं वो अपने ही जैसे जीवों की उत्पत्ति करते हैं, उन्हें पैदा करते हैं, तो उसे हम जनन प्रक्रिया कहते हैं। और आज इसी के बारे में हम इस पाठ में समझेंगे, इस worksheet को करने की कोशिश करेंगे। तो देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। हम जानते हैं कि पाचन, परिसंचरण, उत्सर्जन और श्वसन आदि जैव प्रक्रम हर जीव के उत्तरजीविता यानी जिंदा रहने के लिए अति आवश्यक है। यानी जो क्रियाएं अभी हमने ऊपर समझी हैं, ये हर जीव के लिए जीवन, उनके जिंदा रहने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी हैं। लेकिन जनन का प्रक्रम जीवों की जाति की निरंतरता बनाने के लिए आवश्यक है। यानी ये जो जनन का प्रक्रम है ना, यानी जो जनन की क्रिया है, ये जीवों की जाति को बचाए रखने के लिए, बनाए रखने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। जरा सोचो, क्या होता यदि जीव जनन नहीं करते? अब भाई देखिए, जीव अमर तो होते नहीं, चाहे वो कोई भी जीव हो, इसमें मनुष्य भी आता है, अमर थोड़ी होते हैं, मरना तो सबको होता है। सभी जीवों का एक जीवन काल भी होता है जिसमें वे जन्म लेते हैं और मरते हैं। यह कैसे सुनिश्चित होता है कि प्रकृति में जीवन चलता रहे? जीवन की निरंतरता के लिए कोई प्रक्रम तो होना ही चाहिए ना, यानी जीवन चलता रहे, उसकी निरंतरता बनी रहे, तो कोई ना कोई प्रक्रम या प्रक्रिया होनी ही चाहिए। इसलिए वह क्रिया जो जीवों को अपने जैसे जीव उत्पन्न करने में मदद करती है वह जनन कहलाती है। यानी जब जीव अपने ही जैसे जीव उत्पन्न करते हैं तो उसको हम, उस क्रिया को क्या कहते हैं? उस क्रिया को हम कहते हैं जनन। यह क्रिया न केवल मनुष्य बल्कि सभी जंतुओं, पेड़ पौधों और एकल कोशिकीय जीवों के लिए भी आवश्यक है। यह प्रक्रम हर जीव की जाति की निरंतरता को सुनिश्चित करता है और जीवन को विलुप्त होने से बचाता है। यानी ये ना केवल मनुष्यों के लिए जरूरी है जनन क्रिया, बल्कि सारे जंतुओं के लिए, पेड़ पौधों के लिए, और जो एकल कोशिकीय जीव होते हैं, यानी खुद एक अपने से, एक अकेले से ही अपने जैसे जीवों को पैदा करते हैं, उन सब के लिए ये आवश्यक है।
और ये प्रक्रिया, ये प्रक्रम हर जीव की जाति की निरंतरता को सुनिश्चित करता है, यानी उस जीव की जाति आगे तक बढ़ती चली जाएगी अगर वो जनन करता रहेगा तो, और उसके जीवन को विलुप्त होने से ये प्रक्रिया बचाती भी है। यानी ऐसा ना हो कि वो जनन करेगा ही नहीं तो आगे अब उसकी फिर और ज़्यादा पीढ़ियां होंगी नहीं, उसकी जाति के और ज़्यादा जीव होंगे ही नहीं, तो धीरे धीरे उसका जीवन समाप्त हो जाएगा। जैसे एक आम का पेड़ आम के पेड़ से ही तो बनता है। हर बार बिल्ली के बच्चे को बिल्ली ही जन्म देती है, कोई और दूसरा जानवर तो जन्म नहीं देता ना। आपने विभिन्न जंतुओं के बच्चों को देखा है, तो तालिका में दिए हुए जंतुओं के बच्चों के नाम लिखकर इसे पूर्ण कीजिए। देखिए यहाँ पर एक तालिका दे रखी है जिसको आपको पूरा करना है। इसमें क्या-क्या दे रखा है, क्रम संख्या, जंतु का नाम या जीव का नाम और उसके बच्चे, उनको क्या कहना है। देखिए जैसे पहले उदाहरण के तौर पे दिया है मनुष्य, मनुष्य के बच्चे को क्या कहते हैं, शिशु कहते हैं, कहते हैं ना शिशु। फिर दूसरा दे रखा है बिल्ली, बिल्ली के बच्चे को क्या कहते हैं, बिलौटा, ठीक है। फिर कुत्ता, कुत्ते के बच्चे को क्या कहते हैं, पिल्ला। तितली, जो तितली के बच्चे होते हैं या जो छोटी बिल्कुल जन्म लेते के साथ जो तितली होती है उसका नाम, उसको हम बोलते हैं लार्वा। क्या कहते हैं, लार्वा। मुर्गी, यानी मुर्गी तो आप सबको पता है, उसके बच्चे को क्या कहेंगे, चूजा। गाय के बच्चा क्या कहलाता है, बछड़ा। और मेंढक का बच्चा, मेंढक का डिंभ कीट कहलाता है। क्या कहलाता है, डिंभ कीट। इंग्लिश में इसे टेडपोल कहते हैं, छोटे जो मेंढक होते हैं उनको। तो चलिए अब हम जानेंगे जनन की विधियां, यानी ये जनन की प्रक्रिया आखिर कैसे होती है। यहाँ पर एक टेब, टेबल के फॉर्म में भी, एक फ्लो चार्ट की फॉर्म में भी दिखाया कि जनन की विधियां दो प्रकार की जनन की विधियां होती हैं, एक को लैंगिक जनन कहते हैं, एक को अलैंगिक जनन कहते हैं। देखिए पादपों यानी पौधों की तरह ही जंतुओं में भी जनन की दो विधियां होती हैं। एक तो लैंगिक जनन होता है जिसमें नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन द्वारा जनन को लैंगिक जनन कहते हैं। इस क्रिया में दो जीव यानी नर और मादा मिलकर एक नई संतति यानी बच्चे को बनाते हैं। अब आपको समझ में आया लैंगिक जनन किसे कहते हैं और अलैंगिक जनन किसे कहते हैं। जनन का वह प्रकार जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है, यानी एक ही जीव अपने द्वारा जनन प्रक्रिया करके अपने जैसे जीवों को बना लेता है। तो ये थी जनन की विधियां और जनन के बारे में कुछ सूचना। चलिए अब स्वयं को जांचने के लिए कुछ प्रश्नों के, आसान से प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं।
तो पहला प्रश्न है कि जनन को परिभाषित कीजिए, यानी जनन की परिभाषा दीजिए। तो वह क्रिया जो सभी जीवों को अपने जैसे जीव उत्पन्न करने में मदद करती है, उस प्रक्रिया को जनन कहते हैं, यानी वह जनन कहलाती है, जिसमें जो भी जीव हैं वो अपने ही जैसे जीव उत्पन्न करते हैं, उसको हम उस प्रक्रिया को जनन कहते हैं। फिर दूसरा प्रश्न है कि जीवों में जनन के महत्व को स्पष्ट कीजिए, यानी जीवों में जनन की प्रक्रिया क्यों जरूरी है उसको हमें बताना है। देखिए, यह क्रिया न केवल मनुष्य बल्कि सभी जंतुओं, पेड़ पौधों और एकल कोशिकीय जीवों के लिए भी आवश्यक है। यह प्रक्रम हर जीव की जाति की निरंतरता को सुनिश्चित करता है और जीवन को विलुप्त होने से बचाता है। फिर तीसरा प्रश्न है कि क्या होता यदि जीव जनन ही नहीं करते? तो देखिए, ये तो बहुत बड़ी समस्या हो जाती। यदि जीव जनन नहीं करते तो आबादी खत्म होती चली जाएगी, क्योंकि उनके परिवार के सदस्य या उनकी जाति के सदस्य बुढ़ापे के कारण या फिर किसी बीमारी के कारण या फिर दुर्घटना के कारण खत्म होते चले जाएंगे और इससे क्या होगा, जीवन भी समाप्त हो जाएगा और आबादी तो खत्म हो ही जाएगी। फिर इसके बाद है चौथा प्रश्न, जीवों में जनन की विभिन्न विधियां क्या हैं। अभी आखिरी में हमने यही टॉपिक के बारे में समझा था कि जनन की विधियां कि पादपों की तरह यानी पेड़ पौधों की तरह जंतुओं में भी जनन की दो विधियां होती हैं। एक को हम लैंगिक जनन कहते हैं। देखिए, लैंगिक जनन में क्या होता है, नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन द्वारा जनन को जनिक ज, लैंगिक जनन कहते हैं। इस क्रिया में दो जीव यानी नर और मादा मिलकर नई संतति यानी नए बच्चे को बनाते हैं या जन्म देते हैं। और इसके बाद दूसरा होता है अलैंगिक जनन। जनन का वह प्रकार जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है और वो अपने जैसे जीवों को पैदा करता है या बनाता है। तो अब आपको समझ में आया जनन के बारे में जो आज हमने समझा। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए। अलावा यदि आपको कोरोना वायरस को हराना है ना, तो मास्क जरूर लगा के रखिए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।